एक दिन थॉमस अल्वा एडिसन स्कूल से अपने घर आया और स्कूल से मिले हुए पेपर को अपनी माँ से देते हुए बोला कि माँ, मेरे शिक्षक ने मुझे ये पत्र दिया है और कहा है कि इसे केवल अपनी माँ को ही देना। बताओ माँ, आखिर इसमें ऐसा क्या लिखा है, मुझे जानने की बड़ी उत्सुकता है। तब पेपर को पढ़ते हुए माँ की आंखें रुक गई और तेज आवाज़ में पत्र पढ़ते हुए बोला, आपका बेटा बहुत ही प्रतिभाशील है। ये विद्यालय उसके प्रतिभा के आगे बहुत छोटा है और उसे और बेहतर शिक्षा देने के लिए हमारे पास इतने काबिल शिक्षक नहीं है, इसलिए आप उसे खुद पढ़ाएं या हमारे स्कूल से भी अच्छे स्कूल में पढ़ने को भेजें। ये सब सुनने के बाद एडिसन अपने आप पर गर्व करने लगा और माँ के देखरेख में अपनी पढ़ाई करने लगा। लेकिन एडिसन के माँ के मृत्यु के कई सालों बाद एडिसन तो एक महान वैज्ञानिक और एक दिन का सफाई कर रहा था तो उसे अलमारी में रखा हुआ वो पत्र मिला जिसे उसने खोला और पढ़ने लगा। उसमें लिखा था कि आपका बेटा मानसिक रूप से बीमार है, जिससे उसकी आगे की पढ़ाई इस स्कूल में नहीं हो सकता है, उसे अब स्कूल से निकाला जा रहा है। इसे पढ़ते ही एडिसन एक भावुक हो गया और फिर अपने डायरी में लिखा कि थॉमस एडिसन तो मानसिक रूप से बीमार बच्चा था, लेकिन उसके माँ ने अपने बेटे को सदी का सब सबसे प्रतिभाशील व्यक्ति बना दिया। जीवन में हम क्या है, कैसे है, ये महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन अगर अपने ऊपर माँ का ममता और प्यार है तो मानसिक रूप से भी बीमार बच्चे का भविष्य और नियति को बदला जा सकता है और बच्चा माँ के आंचल से दुनिया का सबसे महान व्यक्ति भी बन सकता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को subscribe कीजिए। Thank you.